आखिर ऐसा काम करने की क्या जरूरत थी पावर स्टार पवन सिंह को? नमस्कार, मैं किशन कुमार हूं। अब आप कहेंगे कि किशन जी आप किस काम की बात कर रहे हैं, तो आप स्क्रीन पर एक पोस्टर देख रहे होंगे। पोस्टर का टाइटल देखकर आपको लग गया होगा कि यह होली का एल्बम है। होली के एल्बम में तो भाई थोड़े से हंसी मजाक चलते रहते हैं, लेकिन पिछले साल होली में पवन सिंह एक ऐसा शानदार गाना लेके आए थे जैसे फलाना वो फरार होली, उसमें कहीं भी चोली लहंगा इन सब चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया गया था। लेकिन इस बार होली के इस गाने में पवन सिंह ने चोली से ही शुरुआत कर दी है। भाई साहब, होली हो और उसमें चोली की बात ना हो, ऐसा तो बहुत कम देखने को सुनने को मिलता है। लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे थे कि पवन सिंह से ऐसी उम्मीद नहीं थी, वो चोली टाइप के गाने कम ही गाते हैं, लेकिन इस बार आखिर पवन सिंह को क्या ज़रूरत पड़ गई? तो भाई साहब, पवन सिंह को ज़रूरत नहीं पड़ गई है, दर्शक और श्रोताओं को ज़रूरत पड़ गई थी। हो सकता है कि पवन सिंह ने समझ लिया होगा कि इस बार के होली में दर्शकों और श्रोताओं का मिजाज कुछ ऐसा ही है। वैसे गानों में चोली लहंगा की बात ना ही हो तो बेहतर है, लेकिन पवन सिंह ने अगर गा दिया है तो भाई पब्लिक ने सुना भी है। दूसरे कलाकार भी अगर गा रहे हैं और पब्लिक अगर सुन रही है तो कहीं से भी कुछ भी उसमें बुरा नहीं है, इसलिए क्योंकि पब्लिक अगर सुन रही है तो कलाकार तो गाएगा ही। अब पवन सिंह ने अगर गाया है तो लोगों ने सुना भी है और लोग उसे प्यार भी दे रहे हैं। दूसरे कलाकार भी अगर कुछ बेहतर लेके आते हैं तो उनको भी प्यार दीजिए। फिलहाल लोग कह रहे थे कि पवन सिंह को आखिर चोली वाला गाना गाने की क्या ज़रूरत थी, तो भाई साहब ज़रूरत नहीं थी, दर्शकों के डिमांड हो सकते हैं और होली के माहौल में थोड़ी बहुत हंसी मजाक तो चलती ही रहती है। दूसरे कलाकार भी अगर थोड़ा बहुत हंसी मजाक वाला गाना लेकर आते हैं तो उसको भी प्यार दीजिए और होली में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो चलता ही है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। अगली वीडियो में दिखाएंगे कुछ और, तब तक के लिए नमस्कार।